Hello hello everyone, good afternoon, welcome to back my new blog. और आज दिन है मंगलवार, अभी टाइम हो रहा है बारह, सवा बारह होने वाले हैं। और बस अभी फ्री बैठे हुए हैं, सारा काम हो गया है। और रियान गया हुआ है स्कूल और रियान के पापा कर रहे हैं ऑफिस का काम, तो सब लोग अपने अपने कामों में बिजी हैं। और मौसम बहुत अच्छा हो गया है, देखिए एकदम से बादल आ गए हैं और हवा भी बहुत तेज़ तेज़ चल रही है, काले काले बादल। ये वाला सूखने लगा था, ये वाला, ये जो अंदर रखा था ये सूख रहा था, और अब देखिए इसमें नए पत्ते आ रहे हैं। ये देखो एक और आने लगा है, ये आने। और मौसम बहुत अच्छा हो गया है, ठंडा ठंडा हो गया है, बढ़िया हवा चल रही है, आज गर्मी नहीं है बिल्कुल।
तो मेरा सारा काम हो गया है और बस यहाँ पे कपड़े धुल रही थी मशीन में, तो ये भी धुल गए हैं, तो मैं इनको निकाल के और फैला देती हूँ। और अभी मौसम भी थोड़ा अजीब सा हो रहा है और बहुत तेज़ से हवा चल रही है और धूप भी निकल रही है और बादल भी आ रहे हैं, तो बस ऐसे ही है अभी।
तो अभी टाइम हो रहा है दो बज गए हैं, अब मैं कर रही हूँ लंच, तो जल्दी से लंच कर लेते हैं और फिर जाना है रियांत को लेने। रियांत का आने का टाइम हो गया है, तो जल्दी से खाना खा लेते हैं, भूख लगाई है। और यहाँ पे देखिए अभी ये पालक भी नहीं बीनी है, ये पालक रखी है, इसको छांटना है। और आज जल्दी से प्लेट लगा। और आज मैंने बनाया था भिंडी की सब्जी और ये कद्दू का रायता है, तो कद्दू रखा था, कोई खा नहीं रहा था, तो मैंने आज इसका रायता बना दिया है।
तो आज मैंने ये कद्दू का रायता बनाया है, तो इसको बॉईल करके बनाते हैं कद्दू को, और इसमें मैंने नमक नहीं डाला था, तो अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। तो जब खाते हैं तभी नमक डालते हैं, वरना पहले से नमक डाल देते हैं तो ये बहुत खट्टा हो जाता है।
तो ये है मेरा खाना, भिंडी की सब्जी, कद्दू का रायता और रोटी। तो बस सबका खाना हो गया है, बस मैं ही रह गई हूँ। तो बस मैंने सारा रख लिया है, कौन अलग से थाली सजाए, बस ये पूरा रख लिए है कटोरे, हम ही रह गए हैं लास्ट में, तो जल्दी से खा लेते हैं। और दो बजने वाला है, रियान को लाने जाना है जल्दी से। इतना अच्छा मौसम हो रखा है, बढ़िया ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बादल भी। कितना ट्रैफिक होता है यहाँ पे।
तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ नीचे, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है क्योंकि एक ही टाइम होता है सारे बच्चों के आने का, और सारे स्कूलों की छुट्टी इसी टाइम पे होती है, तो बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है। और इस टाइम पे बारिश भी आ गई थी, तो बस थोड़ा सा भीग भी गए थे हम लोग। और इधर मैं रियांत को लेके ऊपर आ गई हूँ, तो इनका मैं लंच बॉक्स वगैरह निकाल रही हूँ उनके बैग से, और इनका लंच बॉक्स भी मैं चेक कर लेती हूँ, उनने पूरा लंच अपना फिनिश किया है कि नहीं। और अगर भिंडी की सब्ज़ी दे दो तो फिर पूरा ही लंच फिनिश करके आ जाते हैं, तो बड़ी खुशी होती है जब बच्चे पूरा लंच फिनिश करके आ जाते हैं। और बस यहाँ पे रियांत अपने कपड़े वगैरह चेंज कर रहा है, मैं इसको खाने के लिए दे रही हूँ। तो इसे सैंडविच खाना था और ब्रेड घर में थी नहीं, तो मैं सैंडविच तो बनाऊँगी लेकिन रोटी का बनाऊँगी, और बहुत अच्छा लगता है रोटी का भी, कभी कभार रोटी का भी बना देना चाहिए। और वैसे भी बच्चे सैलेड वगैरह नहीं खाते हैं और रोटी का भी नहीं है, रोटी भी बहुत कम खाते हैं, तो बस मैं यहाँ पर आज रोटी का सैंडविच बनाऊँगी। और उसके लिए मैं काट रही हूँ यहाँ पे खीरा, प्याज और टमाटर, अगर पसंद है तो काट लीजिए। तो रियाद ने मना कर दिया था कि टमाटर मत डालना, तो मैंने टमाटर फिर नहीं काटा। तो यहाँ पे मैंने एक रोटी ली है और इसमें सेंटर से हाफ कट लगाएंगे इस तरह से कि ये फोल्ड हो जाए। और इसमें फिर लगाएंगे ये पिज़्ज़ा सॉस, थोड़ी सी लगा देंगे पिज़्ज़ा सॉस और पूरी रोटी पे लगा देना है। और इसके बाद लगाएंगे मेयोनीज़, तो एक चम्मच मेयोनीज़ ले लेंगे और इसको भी पूरे में फैला देंगे और इस तरह से फैला देंगे। और इस पर फिर लगा देंगे खीरा और प्याज और इसके बाद हर्ब डाल देंगे थोड़ा सा और इसके बाद इस तरह से फोल्ड कर देंगे। और यहाँ पे मैंने तवा भी रख दिया था गैस पे और ये अच्छे से गर्म हो गया है और इस पे डालेंगे घी और ये रोटी इस पे तवे पे रख देंगे और इसको सेक लेंगे दोनों साइड से अच्छे से। और ये बहुत अच्छी लगती है खाने में, तो जब ब्रेड नहीं होती है तो मैं इस तरह से सैंडविच वगैरह बना देती हूँ। तो ये दोनों साइड से सिक गया अच्छे से और बस ये मैं दे दूँगी रियांत को खाने के लिए। तो बस थोड़ा सा टेस्ट वगैरह चेंज होता रहता है। और बस यहाँ रियांत अपना होमवर्क कर रहा है और मैं अपना कुछ ये कलश वगैरह लेके बैठ गई हूँ, इसको सजा रही हूँ। तो बस ये मिट्टी का कलश है जो पूजा में आया था, जो कथा करवाई थी तभी का रखा हुआ है। तो मैं इसको सजा लूँगी, मैं फेंकती नहीं हूँ। पहले तो मैं इनमें पौधे लगा लेती थी, लेकिन इस बार मैं पौधा नहीं लगाऊंगी इसमें, इसको डेकोरेट करके अपने घर में रखूँगी। तो इसके लिए मैंने लिया है सीमेंट, वाइट सीमेंट जो आता है वो लिया है और इसमें डाली है फेविकॉल, एक चम्मच फेविकॉल डाल देंगे। और ये मैंने वाइट कलर डाले हैं जो रियांत के रखे थे, जो ड्राइंग वाले कलर होते हैं, जो वाटर कलर होते हैं, वो डाला हुआ है। और बस इनको अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे और इस तरह से पूरे पे लगा लेंगे। इसको मिट्टी के बर्तन पे पूरा लगा देंगे और इसको पूरा वाइट करना है और अच्छा सा लेप लगा देना है ताकि ये जो कांच के जो मिरर हम चिपकाएंगे वो अच्छे से चिपक जाएं। और बस इस तरह से पूरा लगाते जाएंगे। और ये कांच के मिरर हैं जो बहुत आसानी से मिल जाते हैं स्टेशनरी की दुकान पे। और ये बस इनको लगा देंगे और एक बहुत सुंदर सा एक पॉट बन जाएगा ये। और इस पे पानी लगाते जाएंगे और ताकि ये सूखे सूखेगा नहीं, ये बहुत जल्दी सूखने लगता है ये सीमेंट। और फेविकॉल लगाया तो ये बहुत अच्छे से मिरर चिपक जाएंगे पूरे में। तो हमें ये पूरे मिरर लगाने हैं इस पे, कलश पे। तो इस तरह से पानी लगाएंगे पूरे पे तो ये गीला बना रहेगा और अच्छे से ये मिरर चिपक जाएंगे। तो अगर हम इस तरह से इसमें मिरर लगाएंगे ये कांच के तो ये निकलेंगे नहीं। अगर हम डायरेक्ट फेविकॉल से चिपकाएंगे तो वो झड़ जाते हैं। तो देखिए ये पूरे मिरर मैंने लगा दिए हैं और एक अच्छा सा पॉट बन गया है। और अभी ये गीला है, इसको सूखने देंगे तभी इसकी फिनिशिंग आया करेंगे और इसको सूखने देते हैं। और देखिए ये बनके तैयार है, बहुत अच्छा। और ये थोड़ा सा बच गया है तो मैं इसको ऊपर भी लगा दूंगी, पूरा वाइट करना है इसको। और देखिए ये बहुत अच्छा पॉट बन गया है डेकोरेशन के लिए।
और देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है और अभी ये गीला है, अभी इसको थोड़ा सा फिनिशिंग देंगे। तो अभी इसको मैंने रख दिया है सूखने के लिए और इसके बाद बस मैं यहाँ पे चाय वगैरह बनाऊँगी। तो बस चाय पीने का टाइम हो गया था तो ये मैंने चाय बना ली है। और रियान चला गया है ट्यूशन, उसका ट्यूशन का टाइम हो गया था, वो तो ट्यूशन चला गया है। और यहाँ पे बस मैं, हम और लोग चाय पी रहे हैं, हम दोनों लोग। और चाय के साथ थोड़ा सा नमकीन बिस्किट वगैरह खा लिया है। और यहाँ पे ये धनिया मैंने धो के रख दी थी टॉवल में लपेट के, तो ये सूख गई है अच्छे से। तो धनिया में ये इतनी मिट्टी लग के आ रही है कि वे बस बहुत गंदी थी, तो उसको मैंने धो दिया था और उसको अच्छे से सुखा के और एक एयर टाइट बॉक्स में रख दिया है, तो वो अच्छे से फ्रेश बनी रहेगी। और बस यहाँ पे जो चाय के बर्तन थे वो भी मैंने धुल दिए हैं साथ के साथ। और ये सब्ज़ी वगैरह मैंने काट ली है। तो सब्ज़ी में मैं आज बना रही हूँ ये ककोरा की सब्ज़ी बना रहे हैं। तो ये अच्छे से धो लिए थे ककोरा और इनको मैं बॉईल कर लेती हूँ हल्के से। तो इनके जो हार्ड वाले बीज होते हैं वो निकाल देते हैं, तो वो बॉईल करके अच्छे से निकल आते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने जो परवल थे वो भी काट के रख दिए हैं, क्योंकि वो ना जल्दी जल्दी पीले होने लगते हैं। तो बस उनको काट के मैंने और अच्छे से सुखा के और एक डब्बे में रख देंगे, तो वो एकदम से चल जाते हैं एक दो दिन। और बस यहाँ पे मैं सब्ज़ी की तैयारी कर रही हूँ। तो बस ये जो ककोरा थे वो बॉयल हो गए थे और मैं सब्ज़ी को छौंक रही हूँ यहाँ पे। और रियांत भी अपनी हरकतें दिखाता रहता है कैमरा के आगे। तो कढ़ाई गरम हो गई थी और उसमें मैंने खड़े मसाले डाले हैं और ये थोड़ा सा प्याज काट लिया था ये, तो इसको मैंने डाल दिया है और हल्का सा भूंज लेंगे इसको, प्याज को। और ये मैंने एक प्याज, लहसुन, अदरक सब पीस लिया था एक साथ, तो ये भी मैं डाल दूँगी, इसको भी भूंज लेंगे हल्का सा। और इसके बाद ये देखिए मसाला भूंज रहा है और यहाँ पे मैं इनके बीज निकाल देती हूँ, जो जो लाल लाल बीज हो जाते हैं, जो पक से जाते हैं अगर ककोरे, तो उनके बीज मैं निकाल देती हूँ। और बस तो वो बॉयल हो जाते हैं, तो वो बड़े आसानी से निकल आते हैं बीज। और ये मसाला भी जो प्याज है वो प्याज भुंज गया था, तो उसमें मैं मसाले डाल दूँगी। तो धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर वगैरह डाल देंगे और बस इसको अच्छे से भूंज लेना है, मसाले को अच्छे से भूंज लेना है और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से भूंज लेंगे। और ये देखिए फिर इसमें ये ककोरा ऐड कर देंगे और ककोरे की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है खाने में। और इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी, सूखी सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ, तो हल मैं थोड़ा सा इसको पानी डाल के बनाऊँगी। तो मुझे ये थोड़ी रस वाली सब्ज़ी बनानी है और इसमें मैंने आधा गिलास पानी डाल दिया है और इसके बाद नमक डाल दिया। इसको पकाएंगे एक दो मिनट के लिए। और यहाँ पे बस सब्ज़ी बन गई है और मैं रियांत का प्रोजेक्ट वगैरह बनवा रही हूँ। तो देखिए, और इनका रोज़ का काम आ रहा है ये प्रोजेक्ट वाला, तो बस वही करवा रहे हैं। और ये देखिए बन के तैयार है। रियांत इसको तो इनका प्रोजेक्ट वगैरह बन गया था, बस पेस्ट करना रह गया था, तो वो पेस्ट मैं रियांत से ही करवा रही हूँ। तो ये देखिए रियांत यहाँ पे पेस्ट कर रहा है। तो ये फ्लावर वगैरह बनाना था, जो फोटोसिंथेसिस का मॉडल होता है वो बनाना था। तो इनका ये प्रोजेक्ट बन गया है और इसके बाद मैं रोटियाँ बनाऊँगी। तो बस जल्दी से रोटियाँ बना लेती हूँ, सबका डिनर हो जाएगा। और फ़र्श की हालत देखो बहुत ही ज़्यादा गंदी हो गई है, इस पूरे घर में कूड़ा ही कूड़ा पड़ा हुआ है, जो कागज़ का जो कटन होता है वो ही उड़ रहा है। तो मैं जल्दी से रोटियाँ बना लेती हूँ, इसके बाद ही मैं साफ़ करूँगी। और यहाँ पे मैंने थाली लगा दी है ये, तो सब्ज़ी है, रोटी है, खीरा है और प्याज है, और बस ये थाली मैंने दे दी है रियांत के पापा को। और इसके बाद मैं बाकी की रोटियाँ बना लूँगी और बस फिर मैं और रियांत डिनर करेंगे। और यहाँ पे ये खाना बन गया है, तो ये गैस वगैरह भी मैं साफ़ कर दूँगी, जो आटा फैल जाता है उसको भी अच्छे से साफ़ कर देंगे और इसके बाद ही हम लोग खाना खाएंगे।
तो किचन का मेरा सारा काम हो गया है और खाना वाना भी खा लिया था और बस बर्तन भी सारे धुल गए हैं। और यहाँ पे ये रियांत सारा सामान फैला के बैठा हुआ था, तो ये सब समेटेंगे और इसको रखेंगे। और इसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मूंग की दाल और चने, तो इनको मैं फूलने डाल रही हूँ। तो ये रात भर फूलेंगे और सुबह फिर इनको एक कपड़े में लपेट के रख देंगे, तो ये बहुत अच्छे से अंकुरित हो जाते हैं। और मैंने थोड़ा सा डाइट को चेंज किया है, जो सुबह मॉर्निंग में पराठे बनाते थे खाने के लिए, वो पराठे मैंने बिल्कुल बंद कर दिए हैं, बस स्प्राउट खाना चालू कर दिया है। तो ये मैंने अपने लिए और रियांत के पापा के लिए स्प्राउट डाले हैं और बहुत अच्छा ये नाश्ता हो जाता है। और यहाँ पे मैं भिंडी कट कर रही हूँ, तो बस ये धुली हुई रखी थी, अच्छे से सूख गई है, तो इसको मैं काट के रख दूँगी। सुबह रियांत को स्कूल के लिए बनाना है तो जल्दी से बन जाती है, तो बस रात को काट के रख देते हैं। और बस इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, good night.